हेलो स्टुदेंट्स मेरा नाम नकूल चोहान है और मैं पूर्ट क्लास की एकॉरोमिक्स का सिलिबस पढ़ा रहा हूँ आज की क्लास में हम अपने 12 क्लास की एकॉरोमिक्स की 2 बुक को स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है इंडिन एकॉरोमिक्स की इंट्रोडक्टरी क्लास के अंदर बताया था कि हमें एकॉरोमिक्स की एक प्रिवेस या पुरानी हिस्टरी को लेकर थोड़ा पढ़ना होगा और उसके previous conditions से लेकर आज तकी conditions को हमें compare करना होगा ठीक है तो आज की class के अंदर हम start करते हैं Indian economy development का सबसे पहला chapter Indian economy development में जो हमारा सबसे पहला chapter है याता है Indian economy on the eve of independence जो भारत सोतंत्र हुआ था तो उस condition उस time पर भारत की जो condition थी वो कैसी थी Indian economy की जो condition है वो independence के time पर कैसी देखी गई थी अब हमें पता है Indian economy की condition को हम बहुत different aspects से measure कर सकते हैं तो इसलिए हमें सिर्फ economy से related terms को देखना है हमें सिर्फ economy conditions से related terms को देखना है तो उसमें हमें limited चीज़े पढ़नी होंगा और वो limited चीज़े क्या है वो मैंने यहाँ पर लिखिया है यह हमारा content है जो हमें इस chapter के अंदर पढ़ना होगा जिसमें सबसे पहला content आता है agriculture sector on the eve of independence के इंडिपेंडेंस के time पर इंडिया का जो agriculture sector था या भारत का जो किर्ची छेतर था वो किस तरीके का था दूसरा हमें पढ़ना है industrial sector भारत के अंज़े दो industries थी क्या वो आज की तरह perfect थी या आज की तरह या पर कह सकता हूँ आज से भी जदा वड़िया थी आज से बहुत बिल्कुल बेकार थी मतलब पुराने time की वो जो industries थी हो सकता है आज से बिल्कुल different रही हो कैसी थी उस time पर वो चीज़ हमें पढ़ने होगी industries के अंदर तीसरा जो भारत का foreign trade था किस time पर independence के time पर वो किस तरीके का रहा foreign trade के बाद भारत की जो demographic profile है foreign trade विदे सी वेपाद demographic profile को हिंदी में जनांकी किया रूप रेखा कहा जाता है जो demographic profile ही होती क्या है तुमने सुना होगा birth rate, death rate, mortality rate या literacy rate यह सब चीज़े सुनी होती है, actual में यह सब चीज़े मिलकर एक country की demographic profile को represent करती है अगर हमें demographic profile की बार में देखे हैं, हमें पता है death rate पुराने time में अलग थी, आज अलग है literacy rate पुराने time में लगए, आज अलग है, इसका मतलब पुराने time की जो demographic profile थी, वो different रही होगी वो हमें पढ़नी है इस वारे topic में next, occupational structure, इंडिया का जो occupation था, उसका structure कैसा था अगर मैं कहता हूँ कि कुछ लोग ऐसे थे जो primary sector में काम करते थे agriculture में तो कुछ लोग ऐसे थे जो industry में भी वर्क करते थे, और बचे कुछे वर्क ऐसे भी थे जो service sector में, मतलब tertiary sector में वर्क करते थे primary में, secondary में, tertiary sector में किस-किस तरीके से structure बना हुआ था occupation का, वो है इंडिया का occupational structure जो हमें पढ़ना होगा हमें यह पढ़ना होगा कि इंडियन economy की condition जो थी, उसमें occupational structure इंडिया का independence की टाइम पर कैसा रहा occupational structure के बाद हमें पढ़ना है इसके अंदर infrastructure, जो इंडिया का complete structure रहा है, infrastructure में बहुत सारी चीज़े include की जाती है, जिसके अंदर education भी है, transport भी है, health भी है, insurance भी है, banking में ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं, यह सारी चीज़े मिलकर एक country के infrastructure को maintain करती है, इंडिया का infrastructure पुराने टाइम पर कैसा था और आज कैसा है, यह चीज़े भी हमें इसमें पढ़नी होगी infrastructure, बट यहाँ पर हमें independence के time का infrastructure देखना है, next topic हमें इसमें पढ़ना है, वो है features of Indian economy, हाँ, यह चीज़ ध्यान नखना, बहुत से लोग इसे क्या करते हैं, starting में बढ़ाते हैं, बट मैं तुम्हें इन्हें तब पढ़ाऊंगा, जब तुम्हें starting से लेकर यहां तक है, यह वाले topics, यहां से लेकर, यहां तक, यह वाले topics जब तुम्हारे सारे cover हो जाएंगे, अगर मैं टोटल की बात करते हैं, हमारे 6 topics हैं, इन 6 topics को जब हम cover कर लेंगे, तो उसके बाद मैं तुम्हें बताऊंगा, कि Indian economy जो है, उस Indian economy के features क्या थे, किस टैम पर independence के टैम पर, next इसके बाद, colonial exploitation, colonial exploitation, colonial blood जो है, एक colony से बना है, colony का मतलब जैसे हम बोलते हैं, हम अपनी colony में रहते हैं, तो हमारे एक तरीके से महाँ पर rule चलता है, तो ऐसे ही British वालों ने हमारी India को भी अपनी एक colony बनाया था, और colony मनाया तो उन्होंने हमारी country का एक शोचन किया, exploitation किया, अपनी colony मानकर इंडिया को उन्होंने हमारी country का exploitation कर रहा था, शोचन कर रहा था, और वो exploitation कैसे कैसे किया, किस-किस चीज के अंदर exploitation कर रहा, वो चीज़ा हमें पढ़नी है, इसके अंदर, colonial exploitation of Indian economy under the British rule, next, introduction of railway, हाँ, इंडिया के अंदर कुछ चीज़ों का फायदा भी था, British rule का, और उसमें एक फायदा जो है, वो railway भी है, मतलब, British जब आये, तो British आये हमेशा अपने फायदे के लिए थे, बट British वालों की वज़े से कुछ फायदे हैं तो वो तो चलेगे, उनके benefit आज हमें मिलने हैं और उनमें से एक benefit जो है, वो railway है, railway के कुछ impact उस time पर अच्छे भी थे और कुछ impact उस time पर वेकार भी थे, economic conditions को देखते हुए, economy को different different part में classify किया जाता है, जिसमें एक तो backward economy है, दूसरा developing economy है, तीसरा इसके अंदर developed economy है, चौथा stagnant economy and last vibrant economy, इनके हिंदी में नाम मैं को बात में ही बताऊँगा, अभी सिर्फ इतना समझ लो, पांच तरकी के economy के मैंने हाँ पर नाम लिखे हैं, जो मैं बाद में पढ़ते हैं, ठीक है, यह हमारा पहले chapter का syllabus है, पहले chapter के अंदर यह हमारा सारा content है, अब अगर मैं इस content की बात करूँ, तो इस content से अलग एक छोटा सा topic और है, जो तुम्हें लक्षे पढ़ना, और वो क्या है, इस chapter के कुछ important years, यह धान रखना, मैं हर chapter में यह जरूर पढ़ाऊँगा, कुछ important years, कि इस chapter के अंदर जो हमारे years हैं, जैसे इंडिया के अंदर जो British वाले आई थे, आपिरिटेशरॉरilles, रूँल करने इस это कि रहा थे, फॉर हमारे जैसे यह अधेशन, आपको याद रहे होंगे, पेपरमक कई बार खोशिन आते हैं, जिसमें तुम से year पूछ जाये, तो इस chapter की year जो एक मैं separate वीडियो बनाऊंग गे, यह हमारा syllabus content है और इसी sequence में मैं आपको वीडियोज बना कर दूँगा ठीक है तो आज का जो content है हमारा इसमें वो सबसे पहला आता है agriculture sector on the eve of independence स्वतनता प्राप्ति के समें जो भारत का किर्शी छेतर था जो भारत का agriculture sector था वो किस तरीके का था देखो agriculture sector मैंने यहापन लेख सि कम्यां भी पाई जाती थी और बहुत उसके कुछ फायदे भी रहते थे कुछ उसके agriculture sector में हम में लिक क्या कैसी देखते थे वो हम यहाँ यहाँ पर लिखी है सबसे पहला agriculture sector के अंदर low production था और उसकी productivity भी लो थी low production productivity कम उत्पादन था और उत्पादकता भी कम थी अब यहा टेर जमीन के उपर में production की बात करता हूँ तो वो productivity को represent करता है इंडिया के अंदर जब independence के टाइम पर देखा जाए तो independence के टाइम पर क्या होता था लोग के पास income के source नहीं थे income के source नहीं थे तो पुराने टाइम पर वैपानी वानी की यतनी facility होती नहीं थी किसानों को बारिस के ओपर dependent रनना पड़ता था तो ऐसी condition में किसानों क्या करना पड़ता था जब खेती में जादा वो लागात लगा ही नहीं सकते तो अब ऐसी बात है production का level जादा होगा ही न जब तुमने जमीन के अंदर कोई अलग तरगी की खात को यूज नहीं करा अलग अच्छे तरगी के बीजों को यूज नहीं करा तो ऐसी condition में तुमारी जमीन की fertility है या जमीन का जो जाओ पन है वो भी डाउन होता था इसका मतलब वाहां की productivity है वो भी डाउन होती थी तो य इंडियन एकॉनमी के अंदर जो अगरिकल्चर सेक्टर था अगरिकल्चर सेक्टर में हमने क्या देखा production का level और productivity का level दोनों ही बहुत कम थे ठीक है second आता है तुमारा इसमें dependency of rainfall rainfall का अंदा बारिश बारिश की जो निरभरता थी वो actual में क्या था आज के टाइम में क्या होत होती है नहरे बहुत सारी है और गाउं के अंदर छोटी छोटी चीजा ऐसे बहुत सारे डवलप हो चुकी हैं जिसकी वज़े से उन्हें खेतों को सिचाई करने में सिचाई को irrigation facility कहा जाता है irrigation करने में उन्हें कोई भी दिक्कत नहीं होती बट पुराने टाइम में क्या होता था ये सब चीजे नहीं हुआ करती थी टिवल सब बहुत बाद महीं है पुराने टाइम में ये सब चीजे नहीं होती थी पुराने टाइम में उन्हें completely depend रहना पड़ता था किसके ओपर सिर 3rd, subsistence farming Sumstence farming का मतलब क्या होता है? एक ऐसी खेती, जो तुम अपने life को रणी करने के लिए उस करतेों बे आपको पता है, आज की से ताप में क्या होता है? जिसे कोई किस्तान है? वो खेती कर रहा है वो खेती करता है किसलिए क्योंकि वो खेती करता है उसे अपने लिए भी यूज़ करता है बट उसमें से एक portion अलग निकाल कर market में बेचने के लिए भीज़ देता है क्यों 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 वो चांता है मैं इस अपने खेती से जो खेती कर रहा है इस खेती से वो पैसे भी कमा सकता है को जर सैल कर रहे थे दो खेती से जदना प्रोडव 시यρι रख लेते थे होar में किसानों की पास इस गतैक करने गया करते थे खी भरी सैल करनेके लिए उसे चेंट इसका मातलब बतार सिर्फ और भी फैर्मिंग लिदे कर रहे थे वो सिर्फ अपनी जीवन को चालाने के लिए अपनी लाइफ को रन करने के लिए कर देते और कोई भी ऐसी farming जो सिर्फ लाइफ को रन करने के लिए की जाती है वो कलाती है subsistence farming जिसको हिंदी में जीवन निर्भा खेती कहा जाता है ठीक है चौथा था है small and fragmented land holdings holdings का मतला यहां पर खेतों से है small का मतला छोटे-छोटे खेत और फ्रेंग्मेंटेटी को मतलब है बटे हुए अगर मैं कहता हूँ मालो मैं एक farmer हूँ और मेरे पास दस छोटे-छोटे खेत है बट वो छोटे-छोटे खेत जोने बहुत अलग-अलग पार्ट में बिखरे हुए एक खेत आपर है दूसरा काफी दूर है तीसरा और दूर है जब दस खेत दूर-दूर होंगा तो मुझे चोटे-छोटे पार्ट होते थे तो इसलिए किसान लोग ज़्यादा खेती नहीं कर पाते थे रीजन क्या है क्योंकि उनकी वैसे ही कोस्ट बहुत जदा बट जागी जब इदर बार-बार वो ट्रैवल करेंगे मैं सिंपल एक बात बोलो हूँ जब तुमारे खेत चोटे और बहुत जदा बटे हुए पार्ट के अंदर होते हैं तो ऐसी कंडिशन में खेती करना impossible होता है तो पुराने टैम में यह चीज़ देखी जाती थी बात में इसको दीरे-दीरे रिमूव कर गया जैसे वो दस पार्ट में बता रहा था उनको बात में जोड़कर एक जिए तुम्हें खेत देना स्टार्ट कर दिया गया था नेक्स आता है तुम्हारे इसमें land revenue system यह एक भहुत important topic है इस chapter का इस chapter में जो मैं पहला topic पड़ा रहा हूँ अग्रिकल्चर सेक्टर है अग्रिकल्चर सेक्टर में कई बार सिर्फ land revenue system को पर अलग से एक topic पूछा आता है अलग से एक तीन नमर या चान नमर में कोशिन बूछ ले जाएगा लेंड रिवेनु सिस्टम है क्या देखो पुराने टाइम में ब्रिटिश लोग थे ठीक है ब्रिटिश लोग के वीच में यहाँ पर थे जमींदार और जमींदार के नीचे थे फार्मर्स जो ब्रिटिश लोग थे उन ब्रिटिश लोगों ने जमींदार लोग यह वह हुआ करते थे जो उस टैम पर थोड़े पड़े लिखे माने जाते थे मतलब जिनने थोड़ा हिसाब रखना आता था ब्रिटिश लोगों ने क्या करा क्योंकि सारी जो खेत वेत थे वो सारे उन पर पूरा राइट ब्रिटिश वालोग था तो ब्रिटिश वालोगों ने क्या करा था उसका राइट देना स्टार्ट करा किसको जमिंदार लोगों को जमीनदार लोग भी British लोग के अंडर ही वर्क कर रहे थे बटनों ने राइट देना स्टार्ट कर रहा किस दिजगा उन खेतों का उन जमीनों का किसको जमीनदार लोग को बत्तर जमीन नखने वाले जो परसन थे वो जमीनदार बन गे थे यह उनके एक तरगे के fix ओनर माल ले गे थे और जमीनदार को यह कहा गया था कि तुम्हें एक fix amount तुम्हें एक fix amount पे करना है किसको पे करना है? British लोग को British government को बट यह तुम fix amount कहा से लाओगे? जो तुम्हें हमने खेत दिये हैं या जो तुम्हें हमने जमीने दिये हैं इन जमीनों को तुम farmers को दो और farmers को इस पर खेती करवाओ जो farmers लोग हैं उनकी जमीन तो थी farmers की बट उनके जो एक fix ओनर थे वो जमीनदार ही मनेगे थे farmers जो भी खेती करते हैं जो किसान लोग जो खेती करते थे उस खेती के बदले ये क्या करते थे इसे एक amount पे करते थे और जो amount होता था जमिनदार द्वारा जो जमिनदार द्वारा farmer से एक amount लिया जाता था ये actual में इस fixed amount से बहुत ज़्यादा होता था बैं मालो मैं एक्जामबल के लिगा तो हम ब्रिटिश लोगों ने बोला कि तुम्हें सो रुपे लेने बट ये सो नहीं लेते थे ये आगे से और ज्यादा पैसे लेते थे जिससे जमिनदार लोग इन्हें भी पूरा tax देते थे और दूसरा ये अपनी income भी कमाते थे उस time प एक्षिन में एक triangle create हुआ था किस दिश का British जमिनदार और farmers का और जब एक triangle create हुआ था तो इसको land revenue system का गया था land से related revenue का एक system था बिटिश लोगों ने जमिनदारों को जमीन का एक fix honor decide कर दिया जमिनदारों ने उस पर खेती किस से करवाई farmers से farmers अपनी खेती के बदे उन्हें एक revenue देते थे और उस revenue का एक part किसको भी पास जाता था British के पास जाता था तो ये land के ओपर मिलने वाले revenue का system मना भूमी को पर मिलने वाला राजसु का एक प्रणारी बन गई थी तो इसलिए इसे भूर राजसु प्रणारी या land revenue system कहा गया था और इसी system को एक और नाम भी दिया गया इसको नाम दिया गया जमीनदारी system इसको जमीदारी सिस्टम भी कहा गया था इसको हम जमीदारी प्रिथा भी कहते हैं किलर है next आता है forceful commercialization of agriculture किसान लोग जो खेती करते थे न वो करते थे ये वाली subsistence farming subsistence का मतलब सिर्फ अपनी life को run करने के लिए तो जो product आता था वो अपने life के लिए आता था बड़ बाद में उन्होंने उन्होंने ये सोच है नहीं कि हम अपनी खेती के जो भी हमारा product आएगा उसको हम market में sale करेंगे और पैसा कवाएंगे बड़ बाद में British लोगों ने उन्हें क्या करा force करा कि एक काम करो market से तुम पैसे भी कमा सकते हो opportunity है बेचना start करो अपने product को किसान लोगों को पता था हमके पास product वैसे ही ज्यादा नहीं है तो वो बेचना नहीं चाते थे फिर जबर जस्ती जो है किस सिज का agricultural product का तो एक किरसी का एक बाद्यकारी बाद्यकारी का मतलब जिस पर बैन है जिस पर एक boundaries लगी हुई है बाद्यकारी एक वैपारी करण था last, gulf between, gulf का मतलब होता है खाई से, gulf between honors of the soil किस की बीच में? honors का मतलब है जो जमीन के मालिक है and tillers of the soil ये word धनक न? tillers का मतलब होता है वो person जो जबोमी पर खेती करते हैं, खेती करने वाले परसं किसान है, honors का मतलब है यहापर एक तर्की के जमीनदार लोग होगे या जो भी इसके जमिन के मालिक रहेंगे अब उन जमिन के मालिक और जो जमिन को जो अतने वाले किसान लोग थे उन दोनों के बीच में एक बहुत बड़ी खाई थे खाई का मतलब डिस्टेंस मेंटेन होता जा रहा था वो reason क्या था, वो reason था जमिनदारी सिस्टम अब इसी बात है, जो owner थे, वो tillers का बहुत ज़्यदा exploitation करते थे जो भूमी के जो मालिक थे, वो किसानों का बहुत ज़्यदा social करते थे और exploitation की वज़े से उन दोनों की बीच में, किस-किस में, tillers में और owners में, इन दोनों में, आपस में, बहुत ज़्यदा differences आती चले गए थे इन दोनों की वीच में, बहुत ज़्यदा distance maintenance चले गए थे ठीक है, तो ये हमारे सारे features हैं, मैं फिर से repeat कर रहो law production and productivity, dependency on rainfall, क्यों था, ये मैंने तुम्हें रीजन बताया subsistence farming, small and fragmented land holdings, land revenue system इसके अंदर एक important topic है, इस concept में, फिर forceful commercialization था agriculture का, और last हमने पढ़ा, gulf between owners of the soil and tailors of the soil ठीक है, तो ये हमारा आज का पहला topic था, agriculture sector, agriculture sector हमारा topic complete हुआ, next class में हमें start करेंगे, industrial sector और foreign sector और उसके agriculture topics हैं, मैं आपको सारी class इसी sequence में provide करूंगा, आज की class यहीं wind up करते हैं, अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो, तो like कीजिए, हमारी channel को subscribe कीजिए और वीडियोज को जदे जदे लोगों को share भी कीजिए, that's all for today